हेलो फ्रेंड्स, वेलकम। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंग्लिश ग्रामर के बारे में, जिसमें हम लोग नरेशन पढ़ेंगे डायरेक्ट और इनडायरेक्ट स्पीच के बारे में। तो देखिए, इंग्लिश सिलेबस में आपकी जो टॉपिक दिया गया है उसमें तीन सेक्शन में बांटा गया है। पहला देखिए आप, जो है अनसीन पैसेज, जो कि रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में आएगा, नोट मेकिंग है। दूसरा है राइटिंग स्किल। राइटिंग स्किल में क्या हो सकता है कि लेटर राइटिंग आ सकता है, जैसे एप्लीकेशन वगैरह हो गया, कोई आर्टिकल हो गया, कोई स्पीचेस हो गया, उस पर राइटिंग करना होगा, लिखना होगा। और ग्रामर की बात करें तो वॉइस आ सकता है, नरेशन आ सकता है, इस पर कोई सेंटेंसेस बनाने के लिए आ जाए, ठीक है। और नेक्स्ट है लिटरेचर टेक्स्ट बुक, जिसमें आप ट्वेल्थ बेस में जो चैप्टर पढ़े हैं, जैसे फ्लेमिंगो चैप्टर है, वितास है, पोयम है, तो इन सबको इंग्लिश रीडर में आप इंक्लूड करेंगे, ठीक है। अभी न्यू पैटर्न है, इसमें इंग्लिश को ऐड किया गया है, तो बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि इंग्लिश को पढ़ना ही चाहिए। नर्सिंग एरिया में आपको इंग्लिश आना ही चाहिए, इंग्लिश को अच्छे से समझना चाहिए, इंग्लिश को आपको क्विकली रीडिंग करना चाहिए, ठीक है। अब बात करते हैं इसके क्वेश्चन आंसर किस टाइप से आएंगे। तो देखिए, इसमें क्वेश्चन आंसर कोई निश्चित नहीं है कि ऑब्जेक्टिव ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आप देख सकते हैं कि इसमें राइटिंग स्किल भी पूछा जा रहा है, मतलब लिखने के लिए भी आ रहा है वहाँ पर। तो इस प्रकार सिलेबस आप समझ सकते हैं कि यहाँ तक तो हम जो इतना पढ़ रहे हैं उसको तो कंप्लीट करेंगे पहले। सवाल आखिर ऑब्जेक्टिव लेटर राइटिंग भी क्यों ना आए, बट इतना तो हमें कंप्लीट करना होगा जो जो सिलेबस में दिया गया है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर राइटिंग के बारे में दिया है, तो ऑब्वियस सी बात है कि आपको हो सकता है कि राइटिंग लिखने के लिए आ जाए, कोई सेंटेंसेस बनाने के लिए आ जाए, तो कोई अनडिफाइंड है, निश्चित नहीं है कि आपको वही सवाल पूछेगा ऑब्जेक्टिव टाइप ही। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम लोग बात करते हैं आपके सेक्शन बी के नरेशन के बारे में पढ़ेंगे। हमने वॉइस की क्लास पढ़ चुके हैं, आज नरेशन के बारे में जानेंगे। तो आप समझ गए होंगे इस सिलेबस से कि आपको किस टाइप से सवाल पूछे जाएंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, न-, अभी, अभी सिलेबस के न्यू पैटर्न के आधार पर कोई निश्चित नहीं है कि सवाल ऑब्जेक्टिव पूछे जाएंगे, आपको राइटिंग स्किल भी लिखने के लिए भी आ सकता है। तो हमें जो सिलेबस में दिया गया है पहले उसे कंप्लीट करना होगा। तो देखिए, सबसे पहले हम लोग डायरेक्ट इनडायरेक्ट नरेशन के बारे में जानेंगे। तो नरेशन क्या होता है, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दो टाइप से होता है, ठीक है। इसमें हम किसी दूसरे की बातों को हम किसी दूसरे व्यक्ति के पास उसकी बातों को हम डायरेक्ट कहते हैं। जैसे कोई एक व्यक्ति है, जैसे मैं ये मेरे को बताता है कोई बात, और मैं किसी दूसरे को उसी फॉर्मेट में बताता हूँ, मतलब जो बात जैसे कहा गया है उसी टाइप से बताता हूँ, तो उसको कहते हैं डायरेक्ट नरेशन, ठीक है। जैसे इसका नाम रवि है मान लेते हैं, ठीक है। रवि मुझसे कहता है कि वह मेरा बेस्ट फ्रेंड है, ठीक है, वह मेरा बेस्ट फ्रेंड है बोलता है। अब मैं वही बात को किसी दूसरे व्यक्ति को बताऊंगा कि रवि कहता है कि वह उसका बेस्ट फ्रेंड है, तो ये कहाँ कहलाएगा, तो इनडायरेक्ट कहलाएगा। आपने पहले भी पढ़ चुके होंगे कि नरेशन जो होता है एक डायरेक्ट होता है, एक इनडायरेक्ट होता है। डायरेक्ट मतलब जो हम बात को किसी दूसरे व्यक्ति के कहे गए बातों को हम सीधा किसी दूसरे व्यक्ति के पास बताते हैं, सीधा सीधा बोल देते हैं डायरेक्ट। यदि इनडायरेक्ट ये होता है कि जब हम उस बात में कुछ अपना जोड़ते हैं कि वह व्यक्ति कहा कि ऐसे ऐसे, ठीक है। तो एग्जाम्पल आप समझ गए होंगे, पहले भी आप पढ़ चुके होंगे। तो चलिए इसके एग्जाम्पल और कुछ रूल्स के बारे में जानते हैं, तो आपका रिवीजन हो सके और आप एग्जाम में अच्छे से अच्छे सवालों को हल कर पाएँ। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले आपके पास एक सेंटेंस दिया होगा, ही सेड टू मी।
उसके बाद यहाँ पर डॉट लगा होगा, उसके बाद एक दो एक कॉलम लगा हुआ है, इसको बोलते हैं इन्वर्टेड कोमा, ठीक है, जाता है। इसको क्या कहा जाता है, रिपोर्टेड स्पीच कहा जाता है। और जो इन्वर्टेड कोमा के इधर बाहर वाला है इसको कहा जाता है, इसको कहा जाता है रिपोर्टिंग स्पीच या रिपोर्टिंग वर्ब, जिससे इसमें वर्ब लगा होता है उसको रिपोर्टिंग वर्ब कहा जाता है, ठीक है, या फिर आप इसको रिपोर्टिंग स्पीच कहते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को आप समझ गए। जैसे हम यदि इसका सेंटेंस बनाते हैं तो इसमें सबसे पहले हम जोड़ते हैं he told me, he told me. Told क्यों लगाते हैं यहाँ पर, तो जब यहाँ पर सेड है वो उसमें टू लगा होता है, सेड टू मी, यहाँ मी लगा होता है, उसलिए हम यहाँ पर टोल्ड लगाते हैं। तो he told me that, that किस लिए लगता है, तो दैट क्या होता है, एक कंजक्शन वर्ड है। इसके और इन्वर्टेड कोमा को हटाने के बाद इस जोड़ता है, दोनों सेंटेंस को जोड़ता है आपस में। कौन कौन से, तो एक होता है रिपोर्टिंग स्पीच और एक होता है रिपोर्टेड स्पीच, दोनों को जोड़ता है। He could meet me then, इस वाक्य को समझने का प्रयास कीजिए। पहले हम इसको समझ लेते हैं, बाकी हम तो इसका रूल समझेंगे आगे। कि ही सेड टू मी, ये टोल्ड यहाँ पर लगा दिए हम, दैट यहाँ पर कंजक्शन हो गया, और ही किस लिए लगा, तो देखिए ही जो है तो आई है, यहाँ पर आई है, तो आई जो है ये क्या है, फर्स्ट पर्सन है, ये फर्स्ट पर्सन है, फर्स्ट पर्सन है। जो फर्स्ट पर्सन का सेंटेंस होता है, मतलब रिपोर्टेड स्पीच जो होता है उसमें फर्स्ट पर्सन जो होता है सब्जेक्ट, उसका रिपोर्टिंग जो स्पीच होता है उसका सब्जेक्ट के अनुसार लगता है। तो यहाँ पर ही है तो हम यहाँ पर ही लगा देंगे, ठीक है, इस चीज़ को समझ गए आप। अब यहाँ पर कैन है, तो कैन क्या है, एक मॉडल है, तो कैन का क्या हो जाएगा, कुड हो जाएगा, यहाँ पर कुड हो जाएगा, मीट का मीट ही हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए कि यू, यू क्या है, ये क्या है, ऑब्जेक्ट है, मतलब ये कौन सा है, सेकंड पर्सन है। यू क्या है, सेकंड पर्सन में आता है, ठीक है। तो सेकंड पर्सन में यू आता है, तो हम सेकंड पर्सन में क्या करते हैं, जोड़ते हैं किससे, तो ऑब्जेक्ट से जोड़ते हैं। मतलब रिपोर्टिंग जो स्पीच होता है, ये क्या है, रिपोर्टिंग स्पीच होता है, उसका ऑब्जेक्ट लेते हैं हम किस में, रिपोर्टेड स्पीच के सेकंड पर्सन के लिए, ठीक है। तो ये सेकंड पर्सन है, तो यहाँ पर हम मी लगा दिए, कौन सा मी लगा, तो यहाँ पर ए वाला मी लगा, हमारा कौन सा लगा, रिपोर्टिंग स्पीच का मी हमको यहाँ पर यूज हुआ, ठीक है। अब यहाँ पर देन क्यों लगा, तो यहाँ पर नाउ लगा है, तो नाउ जो होता है उसका नाउ का क्या होता है, देन होता है। आपको मैं बताऊंगा आगे डिटेल में। चलिए यहाँ तक आप समझ गए कि किस प्रकार से ये सेंटेंस बनाया गया, ठीक है। अब जानते हैं कि सेंटेंस किस किस टाइप से बनते हैं नरेशन में। तो सबसे पहले देखिए सिंपल सेंटेंस होता है, सिंपल सा होता है रूल हो गया। Ravi said to me he is my friend, simple sentence हो गया, ठीक है। टेंस में, टेंस में यदि टेंस से रिलेटेड है तो टेंस आता है। मॉडल जो आप देख सकते हैं, आप मॉडल देख सकते हैं, आपकी मॉडल वाला सेंटेंस था यहाँ पर। तो इन जो ना सेंटेंस है यहाँ पर दिया हुआ है, इसमें हमारा पॉजिटिव भी होता है और नेगेटिव भी होता है, और यहाँ पर इंट्रोगेटिव मतलब क्वेश्चन, प्रश्नवाचक भी वाक्य होते हैं इसमें। आगे इस टाइप के और सेंटेंस होते हैं, जैसे होते हैं इम्परेटिव होता है, इसमें भी आपका पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों होते हैं। अब दूसरा होता है एक्सक्लेमेटरी होता है और ये होता है ऑप्टेटिव। सारी चीज़ों को समझेंगे धीरे धीरे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले सबसे पहले एग्जांपल आप देख सकते हैं कि Ravi said to me he is my friend. ये सिंपल सेंटेंस है। इसमें क्या लगाएगा, सेड टू लगेगा तो क्या लगेगा, टोल्ड लगेगा। तो रवि टोल्ड मी दैट लगेगा यहाँ पर जोड़ने के लिए कंजक्शन वर्ड। अब ही कहाँ से आया, तो ये समझ गए हैं आपकी ही कहाँ से आएगा, तो ये ही इसी में रहेगा। पहले नंबर बताता हूँ मैं आपको सारी चीज़ें। ही इसका लिया गया है ही, ठीक है, ही। और ये क्या है, ये पास्ट में है, तो ये भी सेंटेंस किस में आएगा, पास्ट में आएगा। अभी के साथ क्या लगता है, वाज लगेगा। देखिए आगे ध्यान से सुनिएगा कि पहला देखिए फर्स्ट पर्सन यदि कोई होता है, फर्स्ट पर्सन में क्या आता है, तो एक आई होता है और एक वी होता है, ठीक है। आई और वी क्या होता है, फर्स्ट पर्सन होता है। फर्स्ट पर्सन जब आपके रिपोर्टेड स्पीच में रहेगा फर्स्ट पर्सन, तो उसका चेंज जो होगा वो इसका होगा, मतलब सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग होगा, मतलब रिपोर्टिंग के सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पर चेंज होगा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट के अनुसार हो जाएगा, ठीक है। यहाँ तक समझ गए आप। आगे देखिए यदि सेकंड पर्सन है वहाँ पर, यदि सेकंड पर्सन है, सेकंड पर्सन में कौन आता है, तो यू आता है, वाई ओ यू, यू आता है। तो यू का कैसे चेंज होता है, तो यू का यदि आपके इस कौन सा है, तो ये क्या है, एक यह एक रिपोर्टेड स्पीच है। तो रिपोर्टेड स्पीच जो है उसमें यदि आपको यू लगा है तो यहाँ ऑब्जेक्ट मतलब इसका लिया जाएगा, यहाँ पर मतलब रिपोर्टिंग स्पीच का ऑब्जेक्ट को लिया जाएगा यू के लिए। इस चीज़ को समझ गए आप। यदि आगे आपका थर्ड पर्सन होता है, जैसे थर्ड पर्सन में क्या आता है, तो देखिए ही आता है, सी आता है, ईट आता है, ये कोई नाम होता है। वहीं पर प्लुरल के लिए क्या आता है, तो दे आता है, ठीक है, दे आता है प्लुरल के लिए, ठीक है। तो इसमें कोई चेंज नहीं होता है, याद रखिएगा। इसमें जैसा ये सेंटेंस बना है वैसा भी यही सेंटेंस बना रहेगा, डायरेक्ट रहेगा। जैसे अभी सेंटेंस को देख लीजिए, सिंपल सेंटेंस है ना, इसमें भी ही इज़ माई फ्रेंड लगा है, तो फिर ही वॉज हिज फ्रेंड लगा हुआ है। तो इस प्रकार के सिंपल सेंटेंस होते हैं। आगे प्रैक्टिकल एग्जाम्पल सहित समझते हैं हम लोग, चलिए आगे देखते हैं। आगे देखिए सेंटेंस जो दिया है, सी सेड टू अमन, अब उसके बाद इन्वर्टेड कॉमा लगा है यहाँ पर, I do not hate you, I do not hate you. तो यहाँ पर देखिए सी टोल्ड, टोल्ड लगेगा यहाँ पर, टोल्ड लगेगा अमन, ये हो गया सिंपल, सी टोल्ड अमन। उसके बाद दैट लगा दिए, ये तो सिंपल है। अब यहाँ से शुरू होता है, जैसे यहाँ पर तो आई लगा है, यहाँ पर आई लगा है ना, यहाँ पर आई है, तो यहाँ पर सी कैसे लगा, ठीक है, उसको जानते हैं। देखिए आई क्या है, तो आई एक फर्स्ट पर्सन का सदस्य है, फर्स्ट पर्सन है, उसका फैमिली है फर्स्ट पर्सन का, तो आई जो है वो सब्जेक्ट लगेगा। मतलब ये क्या है, ये क्या है, तो ये रिपोर्टिंग स्पीच है, रिपोर्टिंग स्पीच का सब्जेक्ट को लिया जाएगा। तो हम यहाँ पर सी लिख दिए, सिंपल सी बात है, हम यहाँ पर सी लिख दिए। उसके बाद डू नॉट किस में लगता है, तो ये लगता है प्रेजेंट इंडेफिनिट में लगता है। अब हमको पास्ट बनाना है, तो पास्ट बनाने में क्या लगता है, तो डिड लगता है। उसका नेगेटिव के लिए क्या बनाने के लिए क्या लगता है, डिड लगता है। लेकिन वर्ब का फॉर्म क्या रहता है, फर्स्ट ही रहता है, ठीक है, आप जानते हैं। तो he did not hate him. अब हिम कैसा है यहाँ पर, यहाँ पर तो यू है, अब देखिए यू जो है कहाँ है, तो यू जो है सेकंड पर्सन का है, तो सेकंड पर्सन क्या करता है, ऑब्जेक्ट लेता है। किसका ऑब्जेक्ट लेता है, रिपोर्टिंग स्पीच का जो है ऑब्जेक्ट लेता है। रिपोर्टिंग स्पीच ये हो गया, ये रिपोर्टिंग इसका ऑब्जेक्ट कौन सा है, अमन है, अमन है ना, तो यहाँ पर अमन को जोड़ेगा, तो अमन के जगह पर हम ही लिख सकते हैं। तो ही के ऑब्जेक्ट फॉर्म क्या होता है, तो ही के जो ऑब्जेक्ट फॉर्म जो होता है हिम होता है, आप जानते हैं ही का फॉर्म क्या होता है, हिम होता है, ऑब्जेक्ट फॉर्म ही का। तो यहाँ पर हम हिम को जोड़ दिए। तो यहाँ पर आप समझ गए कि सेंटेंस कैसे बना, she did not hate him. Him कैसे बना, तो ये अमन के जगह पर यहाँ पर हिम लगा दिए। सेकंड पर्सन के लिए ऑब्जेक्ट या नाउन, नाउन हो गया, ऑब्जेक्ट या नाउन। तो ये अमन क्या है, अमन क्या है, यहाँ पर नाउन है, तो ये किस तरह कार्य करेगा, तो ऑब्जेक्ट के रूप में कार्य करेगा, यू के रूप में ऑब्जेक्ट के रूप में कार्य करेगा अमन। तो इतना चीज़ आपके समझ में आ गया होगा। थर्ड पर्सन में आपको देख सकते हैं ही सी इट दे है, तो ये इसमें नो चेंज होता है, मतलब इसमें कोई भी परिवर्तन नहीं किया जा सकता, चाहे वो रिपोर्टिंग स्पीच हो या रिपोर्टेड स्पीच हो, ठीक है। यहाँ पर एक सेंटेंस समझने का प्रयास कीजिएगा कि he said लिखा हुआ है यहाँ पर, what are you doing today, यहाँ पर ये ऑब्जेक्ट क्वेश्चन मार्क है सवाल। अब इस सवाल को समझिए कि he said लिखा हुआ है, he said लिखा हुआ है मतलब किसके लिए कहा जा रहा है कोई पता नहीं है, अन्य रहता है ऐसा रहता है तो इसको अपने लिए करते हैं, मतलब टू मी यहाँ पर लिखा हुआ, क्या होगा यहाँ पर टू मी छुपा होगा। यदि ये सेंटेंस यदि दूसरे के लिए बोलता तो यहाँ पर अपना नाम होता, ठीक है, लेकिन यहाँ पर कुछ नहीं है, बस he said है, तो यहाँ पर he said to me count करेंगे। किसको करेंगे, he said to me यहाँ पर लिखा होगा, छुपा है इसमें टू मी छुपा हुआ है। तो इस चीज़ को आप समझिएगा कि यदि सेंटेंस में यदि आपके सामने he said लिखा हुआ होता है तो अपने लिए काउंट करते हैं, वह मेरे को बस बोल रहा है, ठीक है। यदि दूसरे के लिए बोलता तो उसका नाम लिखा होता या फिर प्रोनाउन होता या फिर कोई नाउन होता, ठीक है। अब देखिए कि what are you doing today यहाँ पर लिखा हुआ है, तो किसका है, तो डब्ल्यू एच फैमिली का है। इस प्रकार का सेंटेंस यदि आपके पास आता है और यहाँ इंट्रोगेटिव आता है तो उस चीज़ को कैसे बनाएंगे उसको आइए जानते हैं। तो देखिए इस प्रकार के थोड़ा अलग है, इसको मैं समझना समझाने का प्रयास करता हूँ आपको कि he said मतलब यदि आपके सामने क्वेश्चन मार्क यदि रहता है, यदि ऐसा आता है प्रश्न, तो आपको सबसे पहले क्या करना है, आस्क जोड़ना रहता है। क्या जोड़ना पड़ता है, आस्क जोड़ना पड़ता है। अब यहाँ पर देखिए कि ही यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका ही, ठीक है, ही हो जाएगा आस्क। उसके बाद व्हाट है ना, तो यहाँ पर कुछ चेंज ही नहीं करना है, आपको डायरेक्ट what लिखना है, यहाँ पर व्हाट लगेगा। अब यहाँ पर देखिए कि ये जो आर लगा है और यहाँ पर यू लगा है, मतलब ये सब्जेक्ट है, हेल्पिंग वर्ब है। तो इस टाइप के सेंटेंस यदि आपके पास आता है तो ये जो है ये यहाँ पर चला जाएगा और ये यहाँ पर आ जाएगा, मतलब आगे पीछे हो जाएंगे। यू पहले आ जाएगा, आर बाद में आ जाएगा। मतलब जैसे यहाँ पर और इंट्रोगेटिव है तो उसको अफर्मेटिव बनाना है, आपको अफर्मेटिव पे लाना है उसको, तो सबसे पहले यू जो है यहाँ पर आ जाएगा और आर यहाँ पर चला जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या काउंट करेंगे, you count करेंगे। तो यू क्या है, ये सेकंड पर्सन का है, तो सेकंड पर्सन है तो किसका काउंट होगा, तो ऑब्जेक्ट का काउंट होगा। तो ऑब्जेक्ट काउंट होगा तो यहाँ पर टू मी, यहाँ पर क्या छुपा था, तो यहाँ पर टू मी छुपा था। तो मी का, मी का ऑब्जेक्ट फॉर्म क्या होता है, तो वो आई होता है, आई का मी होता है, मी का आई होता है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा आई। इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा, कहीं भी सेंटेंस आता है तो इस चीज़ को बनाने का प्रयास कीजिए आप। तो यहाँ पर आई हो जाएगा, तो आई है तो यहाँ पर ये जो सेंटेंस है किसमें है, तो प्रेजेंट कंटिन्यूस में है, तो इसको हम किसमें लाएंगे, तो पास्ट कंटिन्यूस में लाना है। पर क्या वो हम हेल्पिंग में लगाएंगे, तो आई के साथ क्या लगता है, वॉज लगता है, ठीक है, आई के साथ वॉज लगता है। जैसे पास्ट कंटिन्यूस क्या यूज करते हैं, वॉज वेयर यूज करते हैं ना, तो यहाँ पर आई के साथ वॉज लगेगा। उसके बाद आपके सामने डूइंग लगेगा, डूइंग लगेगा, ठीक है, डूइंग हो जाएगा यहाँ पर, आप ध्यान रखिए यहाँ पर डूइंग हो जाएगा। यहाँ पर टुडे है तो टुडे का क्या चेंज करते हैं हम, that day करते हैं। इस चीज़ को आप समझ जाएंगे, आगे हम लोग बताएंगे, तो that day हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देखिए कि यहाँ देखिए सबसे पहले सेंटेंस आपके सामने दिया हुआ है, उसके यहाँ पर यहाँ से यहाँ तक जो है इसको कहा जाता है रिपोर्टिंग स्पीच, ये जानते हैं आप। और यहाँ से इन्वर्टेड कोमा के अंदर वाले सेंटेंस को कहा जाता है रिपोर्टेड स्पीच। तो इसी को समझिएगा, यहाँ पर लिखा हुआ है, इसको नोट डाउन कर सकते हैं आप कि आई वी जो है किसके अनुसार चेंज होता है, according to the subject of the reporting speech, मतलब इसके सब्जेक्ट के अनुसार चेंज होता है कौन सा, फर्स्ट पर्सन। और सेकंड पर्सन किसके अनुसार चेंज होता है, तो according to the object of the reported reporting speech, मतलब इसका ऑब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा। यदि इस सेंटेंस में आपकी कहीं पर नाउन या प्रोनाउन है तो वो चेंज किससे होगा, यहाँ पर रिपोर्टिंग स्पीच के नाउन या प्रोनाउन के अनुसार चेंज होगा, ठीक है। थर्ड पर्सन में कोई चेंज होता है, नो चेंज होता है, वही सेम टू सेम लिखा रहता है सेंटेंस। एग्जाम्पल भी देख सकते हैं आप, जो कि मैं बता चुका हूँ। अब देखिए आप यहाँ पर समझिएगा कि प्रोनाउन फैमिली कैसे होता है, ठीक है। तो आई के फैमिली यहाँ पर देख सकते हैं, आई के फैमिली है, तो आई का क्या होता है, माई होता है, माइन होता है, मी होता है, my self होता है। तो आई को देखकर आप ये समझिए कि माई जो है, माई किसका है, तो आई का फैमिली है। तो इस चीज़ को याद रखिए आप। वी का क्या होता है, our, ours होता है, अस होता है, our self होता है, ठीक है। यू का क्या होता है, योर होता है, योर्स होता है, यू होता है, your self होता है, your self होता है। उसके बाद ही का क्या होता है, हिस होता है, हिम होता है, हिम सेल्फ होता है। सबका यूज अलग अलग जगह पर होता है, याद रखिएगा, सभी चीज़ को बताऊंगा मैं आपको। सी का क्या होता है, हर होता है, हर्स होता है, हर सेल्फ होता है। दे का क्या होता है, देयर होता है, देयर्स होता है, देम होता है, देम सेल्फ होता है। जैसे आप यहाँ पर एक रूल देख रहे होंगे, लिखा हुआ है if reporting speech in is, यदि आपके सामने प्रेजेंट और फ्यूचर में यदि आपके सामने रिपोर्टिंग स्पीच है तो कोई चेंज नहीं होगा, सेम टू सेम लिख देंगे उसी चीज़ को, बस नो चेंज। आपके सामने एक सेंटेंस दिया है कि रवि सेज टू मी, कौन सा टेंस है ये आपको समझ गए, तो ये है प्रेजेंट इंडेफिनिट। कौन सा है, present indefinite. He is my friend, ये भी कौन सा है, सिंपल प्रेजेंट में है, ठीक है।
दोनों को इनडायरेक्ट बनाते हैं। देखिए रवि टेल्स मी, टेल्स किस लिए लगा, तो यहाँ पर सेट टू है इसलिए लगा यहाँ पर tells me. That conjunction word लग गया। ही इज़, ही इज़ किस लिए लगा यहाँ पर, तो यहाँ पर इसका यूज करेंगे। माई किसके लिए होता है, तो माई आई के लिए होता है। फर्स्ट पर्सन है, फर्स्ट पर्सन किसका चेंज होता है, तो, अ, सब्जेक्ट के अनुसार चेंज होता है। तो ही का यहाँ पर रवि क्या है, तो रवि ही है, तो ही का क्या हो जाएगा, तो हिस हो जाएगा और फ्रेंड हो जाएगा। इस चीज़ को समझिए आप। जैसे यदि फ्यूचर में है तो कैसे बनाएंगे, Ravi will say to me, Ravi will say to me है, ही इज़ माई फ्रेंड, तो यहाँ पर इसको बनाते हैं। तो रवि तो होएगा, रवि हो गया, will tell me that he is his friend, his friend simple sentence है, कोई नो चेंज हुआ, जैसा ये वर्ब है वैसा भी ये भी वर्ब है, नो चेंज, ठीक है। अगले वीडियो में हमने सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे, जैसे प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस किस में चेंज होता है, पास्ट इंडेफिनिट में होता है, तो उसमें क्या क्या हेल्पिंग वर्ब यूज होता है, प्रेजेंट कंटिन्यूस में यूज होता है तो पास्ट कंटिन्यूस में जाता है। तो इस चीज़ों को, सारी चीज़ों को समझेंगे, मॉडल वर्ब के बारे में जानेंगे। तो हम लोग अगले वीडियो में हम लोग चेंज इन द मॉडल के बारे में पढ़ेंगे इस चीज़ से रिलेटेड। तो नरेशन टॉपिक आपको कल में क्लियर हो जाएगा। और अगले वीडियो में हम लोग बात करेंगे इफ़ या वेदर कहाँ पर लगता है, उस चीज़ को समझेंगे। आई होप कि आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। किसी प्रकार क्वेरी है, कुछ पूछना है तो ज़रूर पूछिए। So thank you so much for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।